हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes। आज मैं जीपीएससी और बीपीएससी जैसी प्रतियोगिता परीक्षाओं के उद्देश्य से पॉलिटिकल साइंस, राजनीति विज्ञान के अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय, इसकी स्थापना और अधिकार, इसको लेकर उपस्थित हुआ हूँ। तो चलिए बिना समय गवाए हम राजनीति विज्ञान के इस महत्वपूर्ण विषय को प्रारंभ करते हैं। राज्य की न्यायपालिका में एक उच्च न्यायालय एवं अधीनस्थ न्यायालय होते हैं, जिन्हें निम्न न्यायालयों के नाम से भी जाना जाता है। इन्हें अधीनस्थ न्यायालय कहने का कारण यह है कि ये उच्च न्यायालय के अधीन होते हैं। ये उच्च न्यायालय के अधीन एवं उसके निर्देशानुसार जिला और निम्न स्तरों पर कार्य करते हैं। संविधान के भाग 6 में अनुच्छेद 233 से 37 तक इन न्यायालयों के संगठन एवं कार्यपालिका से स्वतंत्रता सुनिश्चित करने वाले उपबंधों का वर्णन है। जिला न्यायाधीश की नियुक्ति, पदस्थापना, पदोन्नति राज्यपाल द्वारा राज्य के उच्च न्यायालय के परामर्श पर की जाती है। जिला एवं अन्य न्यायालयों पर नियंत्रण का अधिकार राज्य के उच्च न्यायालय का होता है। अब हम इसकी संरचना और अधिकारों को देखेंगे। संरचना एवं अधिकार क्षेत्र। राज्य द्वारा अधीनस्थ न्यायिक सेवा की संगठनात्मक संरचना, अधिकार क्षेत्र एवं अन्य शर्तों का निर्धारण किया जाता है। हालाँकि एक राज्य से दूसरे राज्य में इनकी प्रकृति भिन्न हो सकती है, तथापि सामान्य रूप से उच्च न्यायालय को नीचे की दीवानी एवं फौजदारी न्यायालयों के तीन स्तर होते हैं। इन्हें नीचे दर्शाया गया है। चलिए इसके संगठन को देखते हैं कि ये कैसे उच्च न्यायालय के अधीन काम करता है। सबसे उच्च स्थान होता है राज्य में उच्च न्यायालय का, जिसके अंतर्गत जिला न्यायाधीश का न्यायालय होता है और एक होता है सत्र न्यायाधीश, यानी इसके दो अंग होते हैं। अब जिला न्यायाधीश के अंतर्गत दीवानी पक्षों को देखा जाता है और सत्र न्यायाधीश के अंतर्गत फौजदारी पक्ष को देखा जाता है। दीवानी अर्थात रेवेन्यू से संबंधित, जिसमें पैसे वगैरह की बात हो, और फौजदारी यानी कोई क्रिमिनल एक्टिविटीज जिसमें कोई क्राइम होती है।
अब दीवानी पक्ष को देखने के लिए इसके अधीन अधीनस्थ न्यायाधीश का न्यायालय होता है, जबकि फौजदारी पक्षों को देखने के लिए सत्र न्यायाधीश के अधीन मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी का न्यायालय होता है, जिसको हम चीफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट कहते हैं, ठीक है। अब इसके अधीन मुंसिफ अदालतें होती हैं। दीवानी पक्ष को देखने के लिए अधीनस्थ न्यायाधीश के न्यायालय के नीचे मुंसिफ अदालतें पाई जाती हैं, जबकि फौजदारी मुकदमों को देखने के लिए मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी का न्यायालय के नीचे न्यायिक दंडाधिकारी का न्यायालय होता है। चलिए इसको हम विस्तार से समझते हैं। जिला न्यायाधीश जिले का सबसे बड़ा न्यायिक अधिकारी होता है। उसे सिविल और आपराधिक मामलों में मूल और अपीलीय क्षेत्राधिकार प्राप्त है। दूसरे शब्दों में जिला न्यायाधीश सत्र न्यायाधीश भी होता है। जब वह दीवानी मामलों की सुनवाई करता है तो उसे जिला न्यायाधीश कहा जाता है तथा जब वह फौजदारी मामलों की सुनवाई करता है तो उसे सत्र न्यायाधीश कहा जाता है। जिला न्यायाधीश के पास न्यायिक एवं प्रशासनिक दोनों प्रकार की शक्तियाँ होती हैं। उसके पास जिले के अन्य सभी अधीनस्थ न्यायालयों का निरीक्षण करने की शक्ति भी होती है। उसके फैसले के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है। जिला न्यायाधीशों को किसी अपराधी को उम्र कैद से लेकर मृत्युदंड देने तक का अधिकार होता है। हालाँकि उसके द्वारा दिए गए मृत्युदंड पर तभी अमल किया जाता है जब राज्य का उच्च न्यायालय उसका अनुमोदन करे। आगे देखेंगे, जिला एवं सत्र न्यायाधीश से नीचे दीवानी मामलों के लिए अधीनस्थ न्यायाधीश का न्यायालय तथा फौजदारी मामलों के लिए मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी का न्यायालय होता है। अधीनस्थ न्यायाधीश को दीवानी याचिका के संबंध में अत्यंत व्यापक शक्तियाँ प्राप्त होती हैं। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी फौजदारी मामलों की सुनवाई करता है तथा सात वर्ष तक के कारावास की सजा दे सकता है। सबसे निचला स्तर पर दीवानी मामलों के लिए मुंसिफ न्यायाधीश का न्यायालय तथा फौजदारी मामलों के लिए सत्र न्यायाधीश का न्यायालय होता है। मुंसिफ न्यायाधीश का सीमित कार्यक्षेत्र होता है तथा वह छोटे दीवानी मामलों पर निर्णय देता है।
सत्र न्यायाधीश ऐसे फौजदारी मामले भी सुनवाई करता है जिसमें तीन वर्ष के कारावास की सजा दी जा सकती है। कुछ महानगरों में दीवानी मामलों के लिए नगर सिविल न्यायालय एवं फौजदारी मामलों के लिए महानगर न्यायाधीश का न्यायालय होता है। कुछ राज्यों एवं प्रेसिडेंसी नगरों में छोटे मामलों के लिए पृथक न्यायालयों की स्थापना की गई है। ये न्यायालय छोटे दीवानी मामलों की सुनवाई करते हैं। उनका निर्णय अंतिम होता है, लेकिन उच्च न्यायालय उनके निर्णयों की समीक्षा कर सकता है। कुछ राज्यों में पंचायत न्यायालय भी छोटे दीवानी एवं फौजदारी मामले की सुनवाई करते हैं। इन्हें कई नामों से जाना जाता है, जैसे न्याय पंचायत, ग्राम कचहरी, अदालती पंचायत, पंचायत अदालत आदि। इस तरह से हमारा यह विषय यहाँ समाप्त होता है। धन्यवाद।